नमस्कार दोस्तों टेक्नोटेक बीपेन चैनल में आप सबका तेही दिल से स्वागत है दोस्तों अगर आप फेस्बुक के पास्वार्ड भूल चुके हैं तो आप कैसे फिर से फेस्बुक के पास्वार्ड रिकवर कर सकते हैं दोस्तों इसके लिए आपका पास जीमेल किये थे और mobile number होना चाहिए यह इस दोनों से आपको कोई भी एक होने से आपका password आप recover कर सकते हैं दोस्तो इस trick को देखने के लिए हम चलते हैं हमारे mobile screen पे अगर दोस्तो आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलते हैं mobile screen पे दोस्तो यहां पर facebook application open कर लेते हैं facebook application open करने का बत टॉप में show कर रहा है phone और email अगर आपका फास phone number है तो भी चलेगा अगर आप पहले से facebook account email से login किये थे तो ओही email का account भी चाहिए मैंने मेरा phone number यहां पर एंटर कर लेता हूं क्योंकि मैं facebook phone number से login किया था मगर अभी क्या करूंगा मैं password में भूल चुका हूं दोस्तो यहां पर मैं मेरा phone number एंटर कर लेता हूं पुर्ण नोबर एंटर करने का बाद नीचे किया करूंगा डाउन साइड में जहां पर पासवार लिखा है मैं यहां पर कोई गलत password डाल दूंगा दोस्तों यहां पर login में जोब क्लिक कर लेता हूं यहां पर देखिए मैंने गलत password डाला था यहां पर एक मेस्ट हमको एक मेसेज कर रहा है नीड हेल्प फाइंड यूर अकाउंट येस हम क्या करेंगे फाइंड अकाउंड में क्लिक कर लेंगे क्योंकि हम चाहते हैं नया password जेनरेट करें देखिए फाइंड यूर अकाउंट उप्रकेंड यूर औटमेटकर ली देन नेक्स्ट में जब क्लिक करेंगे यहां पर सेंड घृम prag Present ह руки अरूप मेंचन ने हम चाहते हैं मोबाइल में कोई ए मी क्लम इंड है देन क्लिक कर लीत हैं कि दोश्टों जबं क्लिक करेंगे हमारा मोबाइल नमर में एक ओटीपी आएगा ओटीपी हमको इस दन यहां पर एंटर कोड में भरना है दोस्तों यहां पर हम हमारा मोबाइल जो ओटीपी आए है हम उसको यहां पर भर लेते हैं तो यहां पर six digit का ओटीपी भरके नीचे क्लिक कर लेते हैं दोस्तों Gmail के लिए भी सेम प्रोसेस है देन क्लिक करने का बाद दीके यहां पर पेज सो कर रहा है create a new password यहां पर हम नया password क्या रखना चाहते हैं यहां पर हम रखेंगे दोस्तों नीचे लिखा है stay login into this account on other device आप अगर इस account को किसी दूसरे device में login किये हैं तो उसको रखना चाहते हैं मैं नहीं रखना चाहता है इसलिए right corner में जो bracket में tick mark है हम इसको हटा लेंगे क्योंकि मैं उस account को नहीं रखने चाहता हूँ privacy के लिए यहां पर मैं मेरा password डालके निचे जो right corner में जो tick mark का bracket है मैं उसको हटा लूँगा blank कर लूँगा यहां पर मैं successfully मेरा password दे देवा हूँ देखे मैं हटा लिया then continue में क्लिक कर लेंगे दोस्तों continue में क्लिक करने का बाद यह processing होगा देखे यहां पर सो कर रहा है remember your password हमको हमारा password याद रखने के लिए बोल रहा है अगर दोस्तों आपका password याद नहीं रहता आप note down भी कर सकते हैं देखिए हमारा facebook account open हो चुका है दोस्तों अगर आपका पास gmail account है आपका पास phone over नहीं है तो आप क्या करेंगे आप gmail account डाल के भी आप six digit का उट्टी भी आपके gmail account में जाएगा फिर उट्टी भी का नंबर आप डाल के password recover कर सकते हैं दोस्तों मैं mobile tips and tricks related video बनाता हूं अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू सो मच